नमस्कार, मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका GYAN LEARNERS पर। और आज हम इस वीडियो में देखेंगे आपका क्लास 9 Maths में जो आपका चैप्टर नंबर 4 चल रहा है, linear equation in two variable. ठीक, इसमें आज हम करेंगे एक्सरसाइज 4.3 का question number 2। And I hope student आपको हमारे सारे वीडियो पसंद आ रहे हैं। अगर पसंद आ रहे तो प्लीज़ चैनल को जरूर Subscribe करें और एक share और एक लाइक भी जरूर करें। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 2 पढ़ते हैं बढ़िया करके। आपने क्वेश्चन नंबर 1 जरूर देख लिया होगा, ठीक है, तभी आपको अच्छी तरह के समझ में आएगा और इससे रिलेटेड जो Basic Concepts है वो भी आपको जरूर देखना चाहिए। तो चलिए पढ़ते हैं क्वेश्चन। गिव द इक्वेशन, हमें एक इक्वेशंस देनी है, ठीक है, give the equations of two lines. देखिए हमें दो लाइन की इक्वेशन देनी है, क्लियर है। पासिंग थ्रू टू कॉमा फोर्टीन, यानी कि जो इस पॉइंट से, इस कोऑर्डिनेट से होकर जाएगा। ध्यान रखना पॉइंट क्या है, टू कॉमा फोर्टीन, यानी कि ये x का वैल्यू है और ये y का वैल्यू है, क्लियर है। तो हमें क्या देनी है, गिव मतलब देनी है इक्वेशन ऑफ टू लाइन, दो लाइन की इक्वेशन देनी है जो कि इस पॉइंट से होकर जाएगी, ठीक है, passing through this point 214, clear है। And how many more such line, ठीक है, मतलब इस तरह की और कितनी लाइनें हो सकती हैं, आर देयर, ठीक है, इस तरह की कितनी लाइनें हो सकती हैं, एंड वाई क्यों हो सकती है, ध्यान रखना, एंड क्यों हो सकती है, क्लियर है। तो देखिए हम लिखते हैं बढ़िया करके, देखिए पहले हम दो लाइन लिखते हैं, ठीक है, इक्वेशन लिखते हैं दो लाइन की जो इस पॉइंट से होकर जाएगी, ठीक है। तो देखिए हम लिखेंगे इक्वेशंस, ठीक है जी, सॉल्यूशन कर रहे हैं, इक्वेशंस ऑफ टू लाइंस, ठीक है, दो लाइन की इक्वेशन लिख रहे हैं हम, पासिंग जो पास हो रही है कहां से, पासिंग थ्रू 214, ठीक है, पासिंग थ्रू टू कॉमा फोर्टीन। ध्यान रखना ये x का वैल्यू और ये y का वैल्यू। तो ऐसी दो इक्वेशन क्या हो सकती हैं, तो देखिए फर्स्ट इक्वेशन होगी आपकी, जो फर्स्ट इक्वेशन होगी वो लिख रहा हूं मैं, सिंपल सा बात है, seven x minus y equal to zero, ठीक है, seven x minus y equal to zero. And दूसरी लिख लेते हैं हम, ठीक है, दूसरी लिख लेते हैं x plus y equal to sixteen. अब देखिए यही क्यों लिखी सर, ठीक है, सवाल ये कि यही क्यों लिखी, क्या रटना है मैं? नहीं, आपको कुछ भी रटना नहीं है। इसका मतलब इक्वेशन का मतलब ये है कि ये जो पॉइंट है, ठीक है, ये जो पॉइंट है equation of two line passing through this point, कि जो ये इक्वेशन है वो इस पॉइंट से पास होने का मतलब ये है कि अगर मैं एक्स वाई का वैल्यू रखूंगा तो मुझे राइट हैंड साइड मिल जाना चाहिए, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड में देखिए एक्स की जगह मैं अगर 2 रखूं, क्या रखूं, x की जगह अगर मैं टू रखूं, देखिए पहली क्वेश्चन ये लिखी ना मैंने seven x minus y equal to zero, तो किस पॉइंट से होकर पास हो रही है, टू फोर्टीन। इसका मीनिंग ये है कि x की जगह अगर मैं टू रखूं और y की जगह अगर फोर्टीन रखूं तो मुझे जीरो रिजल्ट मिलना चाहिए, यानी कि राइट हैंड साइड आ जाना चाहिए। सेवन टू जा फोर्टीन एंड माइनस फोर्टीन, तो कितना बचा जीरो, तो बिल्कुल सही तो आ रहा रिजल्ट। इसका मतलब हमने ये क्वेश्चन बिल्कुल सही लिखी हुई है। दूसरी लिखी मैंने x plus y equal to sixteen, यहाँ भी x का वैल्यू टू रखो और y का वैल्यू फोर्टीन रखो, और टू प्लस फोर्टीन कितना आ गया सिक्सटीन, बिल्कुल सही आ रहा। तो इसका मतलब ये जो पॉइंट है इस इक्वेशन को क्या कर रही है, सेटिस्फाइड कर रही है या इनसे पास होकर जा रही है। क्लियर है? आपको बताया था कि अगर लेफ्ट हैंड साइड में रखेंगे, अगर राइट हैंड साइड आ गया तो समझो इस इक्वेशन को ये पॉइंट सेटिस्फाइड कर रहे हैं या ये पॉइंट इस लाइन से होकर जाएंगे। ठीक है, मतलब अगर हम लाइन खींचते हैं ना ऐसे इस तरह से, मान लीजिए सपोज करो ये लाइन है, तो टू फोर्टीन कहीं ना कहीं यहाँ पर शो हो रहा होगा, यानी कि इस लाइन के ऊपर शो होगा। ठीक है जी, समझ में आ रही बातें। तो इस तरह से आपने दो इक्वेशन देनी है आप, और आप ऐसे भी लिख सकते हैं, जरूरी नहीं कि y माइनस अगर आप ऐसे करेंगे कितना टू एक्स इक्वल टू जीरो, ये भी सही मानी जाएगी। y का वैल्यू फोर्टीन आपको पता है, देखिए ठीक है, minus y minus seven x, हाँ ठीक है, माइनस सेवन इंटू एक्स का वैल्यू टू, तो फोर्टीन सेवन टू जो फोर्टीन, फोर्टीन माइनस फोर्टीन जीरो। इस तरह की आप बहुत सारी इक्वेशन दे सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं कि रटने की जरूरत नहीं कि सर केवल यही इक्वेशन हम दे सकते हैं। ठीक है, तो यहां तक तो हो गया। यहां से आगे है question, how many more such line, किस तरह की कितनी और लाइंस हो सकती हैं, आर there and why, मतलब इस पॉइंट से आप इस तरह की कितनी और लाइनें ड्रॉ कर सकते हो। ठीक है, तो देखिए हम इसका आंसर यहाँ पे लिख लेते हैं कि कितनी लाइनें हम खींच सकते हैं। तो इस तरह की लाइनें, ठीक है, इन्फिनिटली मैनी लाइन, हम बहुत सारी लाइनें ड्रॉ कर सकते हैं, इन्फिनिटली मैनी, बहुत सारी। ठीक है, कहाँ से, through through a point, through a point, जो आपको पॉइंट देखा, कौन सा पॉइंट है, टू कॉमा फोर्टीन। ये जो पॉइंट है आपका, इस पॉइंट से आप क्या कर सकते हैं, इन्फिनिटली, ठीक है जी, इन्फिनिटली मैनी, बहुत सारी, मतलब lines, lines can be drawn. ठीक है, किसी एक पॉइंट से आप, मतलब अगर आपका यहाँ पे सपोज करो यहाँ पे आपका टू फोर्टीन वाला पॉइंट है, तो इस पॉइंट से आप कई सारी लाइनें ड्रॉ कर सकते हो। लाइन ऐसी भी जा सकती है, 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 लाइन ऐसी भी जा सकती है। ये देखिए बहुत सारी लाइनें हम ड्रॉ कर सकते हैं एक ही पॉइंट से। ठीक है, तो इन्फिनिटली मैनी, क्वेश्चन कह रहा था ना, क्या कह रहा था कि how many more such line, इस तरह की और कितनी लाइनें हो सकती है। जैसे कि मैंने ये लाइन दी ना वन एंड टू, तो इस तरह की और कितनी लाइनें आप ड्रॉ कर सकते हो एंड वाई। ठीक है, तो हमने कहा इन्फिनिटली मैनी, बहुत सारी मतलब, ठीक है, कहां से, थ्रो अ पॉइंट, इस पॉइंट से हम infinitely many line can be draw कर सकते हैं। तो यही इसका आंसर है आगे का, ठीक है। तो इस तरह से आपका ये क्वेश्चन नंबर टू डन हो गया, ठीक है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। तो चलिए ये आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड हमने नोट कर लिया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड कह रहा है if the point three four, कि अगर जो पॉइंट ये है थ्री फोर आपका पॉइंट है, lies on the graph of the equation, ठीक है, लाई मतलब स्थित है, कहां पर, on the graph of the equation, इस इक्वेशन के ग्राफ पर, ठीक है। मतलब अगर हम इस इक्वेशन का सपोज कीजिए, सपोज कीजिए इस इक्वेशन का ग्राफ कुछ ऐसा आ रहा, मान लीजिए इस इक्वेशन का सपोज कीजिए हाँ, कि इस इक्वेशन का, किस इक्वेशन का, three y equal to a x plus seven, यही है ना आपके पास इक्वेशन, दिस इक्वेशन, ठीक है। कि ये जो इक्वेशन है हमें क्या करना है, ये जो पॉइंट है थ्री फोर वाला लाई कर रहा है on the graph of the equation, इस वाली इक्वेशन के ग्राफ पे। तो मान लीजिए आपका थ्री फोर सपोज कीजिए यहाँ पे देखिए लाई करने का मतलब उससे पास हो रहा है, ठीक है, इस वाले पॉइंट से लाइन पास हो रही है या ये जो पॉइंट है उस लाइन के ऊपर स्थित है, ठीक है, ऐसा भी हम पढ़ सकते हैं। क्लियर है। तो ये जो पॉइंट है लाई कर रहा है on the graph of the equation, ठीक है, इस वाली इक्वेशन के ग्राफ के ऊपर लाई कर रहा है, यानी कि स्थित है या उससे पास होकर जा रही है लाइन, इस वाले पॉइंट से बात एक ही है। तो find the value of a, तो हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, ए की वैल्यू निकालनी है, जो इसमें आपको मिसिंग दिख रहा होगा ए, इसकी वैल्यू निकालनी है, ठीक है। अब जरा ध्यान दें बढ़िया करके कि अगर ये पॉइंट इस वाली इक्वेशन के ग्राफ पे क्या कर रहा है, लाई कर रहा है, तो ये पॉइंट इस इक्वेशन को क्या करना चाहिए, सेटिस्फाइड करना चाहिए, ठीक है। क्या बोल रहे हैं हम, सॉल्यूशन क्या करेंगे इसका, बहुत आसान क्वेश्चन है कि अगर ये पॉइंट, ठीक है, कि इस इक्वेशन पर लाई कर रहा है तो हम लिखेंगे देन, देन थ्री फोर, ठीक है, मस्ट बी सेटिस्फाइड, ठीक है, क्या करेगा इसको, सेटिस्फाइड करेगा, satisfied the equation, the equation three y equal to a x plus seven, ठीक है। आप इसको भी लिख सकते हैं कि इफ, पहले शुरुआत में ये लिख सकते हैं कि if the point three four lie on the graph of the equation this, then three four must be satisfied this equation. तो इस इक्वेशन को सेटिस्फाइड करेगा, मतलब हमें x की जगह क्या पुट करना पड़ेगा इस इक्वेशन में, x की जगह थ्री एंड y की जगह फोर। पता ना आपको, पहला x होता है फिर y कोऑर्डिनेट होता है पॉइंट का। तो इस इक्वेशन में आपको x की जगह थ्री प्लेस करना है और y की जगह फोर। तो रखिए बड़े करके इस इक्वेशन में थ्री इंटू वाई की जगह क्या रखना है, फोर, a इंटू एक्स जगह थ्री एंड प्लस सेवन, ठीक है। यहाँ पे चल रहा है थ्री फोर जा ट्वेल्व, आप सेवन इधर है, प्लस का इधर लिया है माइनस, इधर थ्री ए बचा, कितना बचा थ्री ए, ए इंटू थ्री मतलब थ्री ए, ट्वेल्व माइनस सेवन करेंगे कितना बचेगा आपका, फाइव आ जाएगा, ठीक है। इधर थ्री ए, अब ये थ्री कहाँ जाएगा अपॉन में, तो फाइव अपॉन थ्री ये हो गया आपका ए का वैल्यू। इसको आप सीधा करके लिख दें, ए इक्वल टू आ गया आपका that is five upon three. Simple सा क्वेश्चन था, ठीक है। तो यहां से ए का वैल्यू इतना आ गया, डन है बात।
क्लियर है? ठीक है, तो ये आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड भी हो गया। चलिए बढ़ते हैं अब हम क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। ठीक है, आपके पास ये क्वेश्चन नंबर फोर मैंने लिखा हुआ है ऑलरेडी। ठीक है, एनसीईआरटी बुक से हम ये क्वेश्चन ले रहे हैं। ठीक, तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको आराम से पढ़िए। The taxi fare in a city is as follows. ठीक है, कि जो टैक्सी का फेयर है मतलब किराया है किसी शहर में, in a city is as follows, वो इस तरह से है। वो कह रहा है, आप किस तरह से आगे पढ़ते हैं। For the first kilometre the fare is rupees eight, कि जो पहला किलोमीटर जाएगा, यानी कि अगर हम गाड़ी में बैठ गए, ठीक है, अगर हम गाड़ी में बैठ गए तो अगर मैं पहला किलोमीटर चलूँगा, यानी कि जब मैं फर्स्ट किलोमीटर क्रॉस कर जाऊँगा तो मुझे एट रुपीज़ पे करने पे करने पड़ेंगे। यही तो कह रहा है कि for the first kilometre the fare is rupees eight and for the subsequent distance, मतलब सबसीक्वेंट डिस्टेंस का मतलब उसके बाद, उसके बाद यानी कि फर्स्ट किलोमीटर के बाद जब आप आठ रुपये पे करोगे, मतलब पहला किलोमीटर आप बैठोगे कि आप गाड़ी में बैठ गए, ठीक है, किराया वाले जो टैक्सी वाले हैं उन्होंने कहा कि भाई पहला किलोमीटर आप चलोगे तो आपको एट रुपीज़ पे करने पड़ेंगे and for the subsequent distance मतलब उसके बाद के लिए आपको कितना रुपया करना पड़ेगा, it is rupees five per kilometre, यानी कि पहला किलोमीटर आठ रुपया है, उसके बाद जैसे कि सेकंड किलोमीटर चलोगे तो उसके लिए फाइव रुपीज़ एक्स्ट्रा, मतलब उसके बाद पाँच पाँच रुपये जुड़ता रहेगा। Distance it is rupees five per kilometre, her kilometre के पाँच, मतलब पाँच रुपये इसमें ऐड हो जाएगा, यानी कि एट प्लस फाइव करना पड़ेगा आपको, ठीक है, यानी कि आपका कितना हो जाएगा थर्टीन रुपीज़ पे करना पड़ेगा अगर आप दो किलोमीटर चले गए। ऐसे अगर तीन किलोमीटर के लिए कितना पे करना पड़ेगा, तीन किलोमीटर के लिए आपका फाइव और ऐड हो जाएगा, यानी कि थर्टीन में प्लस फाइव, क्योंकि पाँच पाँच किलोमीटर बढ़ता रहेगा, ठीक है, यानी कि एटीन रुपीज़ हो जाएगा। समझ पा रहे? इस तरह से आपको पाँच रुपये पे करने हैं, ठीक है, बाद की डिस्टेंस, सबसीक्वेंट डिस्टेंस मतलब उसके बाद की, इसके बाद की, फर्स्ट किलोमीटर के बाद की। फिर क्या कर रहा है, taking the distance covered as x kilometre, आपको कितनी डिस्टेंस कवर्ड करनी है, एक्स किलोमीटर करनी है, मतलब जो टोटल डिस्टेंस है वो एक्स है। अब एक्स का वैल्यू क्या है हमें पता नहीं, मतलब आपको टेन किलोमीटर चलना है, इलेवन चलना है, ट्वेल्व करना हमें मालूम नहीं है। वो कह रहा है कि जो टोटल डिस्टेंस है, taking the distance covered as x kilometre, यानी कि आपने जो टोटल डिस्टेंस कवर्ड है, ठीक है, टोटल डिस्टेंस कवर्ड, ठीक है, जो टोटल डिस्टेंस कवर होगी वो होगी आपकी एक्स किलोमीटर, ठीक है, कितनी होगी जी, x kilometre. And the total fare as rupees, ठीक है, यानी कि जो टोटल किराया है, टोटल फेयर जो किराया है टोटल, जब आप एक्स किलोमीटर चल जाओगे, आप मान लीजिए आपने 12 किलोमीटर चलना है, 12 किलोमीटर आपने चलना है, ठीक है, तो आपको किराया देना पड़ेगा जितना भी होगा, ठीक है, टोटल फेयर हो गया, वो कह रहा है रुपीज फाइव वाई रुपीज।
आपने वाई रुपीज उसको देने हैं। क्लियर है? अब वाई कितना है वो अलग बात है कि फिफ्टी रुपीज पे किए, सिक्सटी, सिक्सटी एट हमको मालूम फिलहाल नहीं है, ठीक है। तो taking the distance covered as x kilometre and the total fare is y rupees, ठीक है। तो राइट अ LinearEquation, आपको एक LinearEquation लिखनी है फॉर दिस इंफॉर्मेशन, जो आपने अभी तक ये इंफॉर्मेशन पढ़ी ऊपर, ठीक है। इसके लिए आपने LinearEquation लिखनी है, क्लियर है। एंड ड्रॉ इट्स ग्राफ, उसके बाद उसका ग्राफ भी ड्रॉ करना। तो ग्राफ ड्रॉ करना तो कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। ग्राफ हम कर चुके हैं, पहले क्वेश्चन में भी हम अच्छी तरह से पढ़ चुके हैं ग्राफ कैसे ड्रॉ किया जाता है, ठीक है, क्लियर है। तो टोटल कितनी डिस्टेंस कवर कर रहा, एक्स यहां से लिख लिया, ठीक है। Distance covered as x kilometre, done है बात। And the total fare is y rupees, done है बात यहां तक। अब देखिए यहाँ पे आते हैं कि फर्स्ट किलोमीटर का जो फेयर है वो कितना है, एट रुपीज है, ठीक है। यानी कि आप लिखेंगे यहाँ पे, आ रहा समझ में बढ़िया करके, ठीक है, कि फेयर, फेयर यानी कि किराया फॉर फर्स्ट किलोमीटर, कितने किलोमीटर के लिए, फर्स्ट किलोमीटर, यानी कि पहले किलोमीटर के लिए आपका जो किराया है वो कितना है, देखिए पढ़िए एट रुपीज है। यहाँ पे लिखा हुआ ना कि फर्स्ट किलोमीटर का जो फेयर है इज रुपीज एट, तो आप आठ रुपये लिख लेंगे, ठीक है, कि पहला जो किलोमीटर है आप बैठ गए टैक्सी में, एक किलोमीटर चले तो एट रुपये आपका मतलब हो गया पक्का, इतना पक्का है। उसके बाद पाँच पाँच रुपये जुड़ता रहेगा, कह रहा ना। And for the subsequent distance, उसके बाद की जो, जो भी डिस्टेंस है उसके लिए आपको फाइव रुपीज पर किलोमीटर पे करना पड़ेगा। तो अब जब आप एक किलोमीटर चल गए, अब टोटल डिस्टेंस कितनी है आपकी, एक्स है। मतलब अगर आप टोटल डिस्टेंस सपोज करो, मैंने कहा आपको ट्वेल्व किलोमीटर चलना है, ठीक है, टोटल डिस्टेंस सपोज करो आपने ट्वेल्व किलोमीटर चलना है, क्लियर है। अब जब आप फर्स्ट किलोमीटर चल गए हैं तो बाकी फर्स्ट किलोमीटर के लिए कितना रुपये पे करना है, एट रुपीज आपको पे करना है, ध्यान रखना, ठीक है। अब जब आप फर्स्ट किलोमीटर जैसे ही क्रॉस हो गए तो अब कितनी डिस्टेंस बची, यानी कि twelve minus one, twelve minus one यानी कि आपका इलेवन किलोमीटर बचा। एक किलोमीटर के लिए आठ रुपये था तो एक किलोमीटर आप माइनस कर दीजिए, कितना बचा, इलेवन। तो इस इलेवन किलोमीटर के लिए आपको कितना पे करना है, इस इलेवन किलोमीटर के लिए आपको फाइव रुपीज पे करना है। कितना रुपीज, फाइव रुपीज पे करना है। कह रहा ना यहाँ पे कि फॉर द सबसीक्वेंट डिस्टेंस, ठीक है, यानी कि उसके बाद की डिस्टेंस के लिए आपको फाइव रुपीज पे करने हैं। तो जब आप फर्स्ट किलोमीटर चल जाएंगे एट, तो आपकी जो नेक्स्ट डिस्टेंस बचेगी एक किलोमीटर के बाद, ठीक है, तो नेक्स्ट जो आपकी डिस्टेंस रहेगी, ठीक है, वन किलोमीटर कवर करने के बाद, तो टोटल डिस्टेंस कितनी है आपकी, देखिए टोटल डिस्टेंस थी एक्स, आप एक किलोमीटर आप निकाल दो उसमें, यानी कि माइनस कर दिए, यानी कि इतनी आपकी नेक्स्ट डिस्टेंस बचेगी किलोमीटर, ठीक है, एक्स माइनस वन आपकी जो रिमेनिंग या लेफ्ट जितनी भी डिस्टेंस बची वो इतनी बची। जैसे मैंने यहाँ पे क्या ना कि वन किलोमीटर चले गए, सपोज करो आप टोटल कितना चले, ट्वेल्व किलोमीटर सपोज कीजिए आप चलिए, तो बा, बाकी कितना बचा, एक वन माइनस कर दीजिए, ट्वेल्व माइनस वन तो इलेवन किलोमीटर। तो इलेवन किसको शो कर रहा है, इसको शो कर रहा है एक्स माइनस वन को। यहाँ तक डन है। अब सर इसको क्यों निकाल लें हम, ठीक है, इसको इसलिए निकाल लें क्योंकि जो फर्स्ट किलोमीटर के बाद जो किराया है वो थोड़ा चेंज हो गया, यानी कि थोड़ा सस्ता पड़ रहा आपको, यानी कि फाइव रुपीज़ देने पड़ रहे, इसलिए हमने नेक्स्ट डिस्टेंस निकालना ज़रूरी है, ठीक है। तो हम लिखेंगे यहाँ पे क्या कि फेयर किराया, ठीक है, फॉर जो आपकी नेक्स्ट डिस्टेंस है, ठीक है, नेक्स्ट डिस्टेंस, नेक्स्ट डिस्टेंस के लिए जो आपका किराया पड़ेगा वो कितना पड़ेगा, इतना किलोमीटर आप चलेंगे next distance x minus one, और कितना किराया है नेक्स्ट डिस्टेंस के लिए पर किलोमीटर का फाइव है, फाइव है पर किलोमीटर। तो आप कितना चले, आप तो एक्स माइनस वन चले, तो इसको आप किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे। ऐसे तो करते हो भाई आप कि अगर आप पहला किलोमीटर चलेंगे तो एट रुपीज पे करना पड़ेंगे, ठीक है। मान लीजिए आप टोटल ट्वेल्व चले तो ट्वेल्व माइनस वन करें, कितना बचा इलेवन, तो इलेवन किलोमीटर के लिए आपको बात वाले के लिए पांच रुपए देने हैं, तो कितना हो गया इलेवन इंटू फाइव कर दोगे आप, यानी कि इतनी डिस्टेंस चलनी है आपने, और फाइव यानी कि पर किलोमीटर, एक किलोमीटर का पांच है तो इलेवन का कितना हो जाएगा फिफ्टी फाइव रुपीज हो जाएगा। तो फिफ्टी फाइव में क्या ऐड हो जाएगा आपका, ये वन किलोमीटर का ऐड हो जाएगा, यानी कि फिफ्टी फाइव प्लस एट, ठीक है, इतना आपको देना पड़ेगा, सिक्सटी थ्री रुपीज पे करना पड़ेगा। ये मैं जस्ट एग्जाम्पल आपको बता रहा हूं, ठीक है। तो जो नेक्स्ट डिस्टेंस आपका जो किराया पड़ेगा वो इतनी तो डिस्टेंस चले और पांच रुपए पर किलोमीटर के हिसाब से आपने देखना है, फाइव रुपीज पर किलोमीटर। तो एक किलोमीटर का पांच रुपए है, लेकिन आप तो इतना चले टोटल, तो फाइव इंटू इतना हो जाएगा। भाई आप दुकान में गए कि एक किलो आलू जो है बीस रुपया का है, ठीक है, वन के जी ट्वेंटी रुपीज का है, तो आपने कहा जी मुझे कितने दीजिए फाइव के जी, तो फाइव के जी के लिए क्या करोगे फाइव इंटू ट्वेंटी कर दोगे आप, यानी कि आपको कितना देना पड़ेगा वन हंड्रेड रुपीज पे करना पड़ेगा। बात आ रही समझ में, इसी तरह की बातें यहाँ पे चल रही है, ठीक है। तो अब आपके पास यहाँ पे टोटल फेयर ये था, ठीक है। तो आपके पास जो टोटल फेयर था वो क्या था, total fare, since total fare क्या था आपके पास रुपीज वाई, वाई रुपीज आपको देना है, ठीक है। तो टोटल फेयर मैंने कहा कैसे निकाल सकते हैं आप कि जो पहला किलोमीटर का क्या था किराया था प्लस जो आपका रिमेनिंग किराया यानी कि फिफ्टी फाइव रुपीज, इन दोनों को आप ऐड कर देंगे, ठीक है। बात एक आ रही समझ में कि पहले किलोमीटर का कितना देना आपने, ये देना है, ठीक है। यानी कि आप लिख लेंगे यहाँ पे फेयर फॉर, ठीक है, फर्स्ट किलोमीटर के पहले किलोमीटर के लिए कितना किराया plus fare for, fare for next distance, ठीक है, नेक्स्ट डिस्टेंस कि जो अगली डिस्टेंस के लिए आपने किराया लिया, इक्वल टू कितना हो जाएगा वाई हो जाएगा, क्योंकि टोटल तो वाई है ना, पहला किलोमीटर प्लस जितनी भी नेक्स्ट डिस्टेंस है। प्लस क्यों कर रहे हैं नेक्स्ट डिस्टेंस पता ना, क्योंकि पहले के लिए किराया थोड़ा अलग है, आठ रुपए है पर किलोमीटर का, और नेक्स्ट कितना हो गया फाइव रुपीज़ पर किलोमीटर हो गया इसलिए, ठीक है। तो भाई पहले किलोमीटर के लिए आठ रुपये पे करेंगे, एट प्लस नेक्स्ट जो डिस्टेंस आए उसके लिए कितना पे करना पड़ेगा, इतना, यानी कि आप सीधा इसको ऐसे लिख सकते हैं फाइव एक्स माइनस वन भी आप इसको सिंपली लिख सकते हैं, यानी कि फाइव और एक्स माइनस वन इस तरह से आप लिख सकते हैं इक्वल टू वाई। अब इसको सॉल्व करना है, आपकी इक्वेशन बन जाएगी। कह रहा था ना राइट अ लीनियर इक्वेशन, ठीक है, तो लीनियर इक्वेशन आपकी बन जाएगी आराम से। कैसे, मल्टीप्लाई कीजिए फाइव एक्स, फाइव वन जा फाइव, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, ठीक है, वाई को उधर ले ले आइए, इक्वल टू कितना कर दीजिए जीरो। तो फाइव एक्स इक्वेशन बन गया आपकी फाइव एक्स माइनस का वाई, ठीक है, एट माइनस फाइव कितना हो गया आपका थ्री हो गया, ठीक है। तो ये आपकी इक्वेशन बन गई, इतना तो आपने फाइनल कर दिया सर जी, ठीक है, ये आपकी क्या बन गई, इक्वेशन बन गई, यहाँ तक डन है। अब उसके बाद भी कह रहा है ड्रॉ इट्स ग्राफ, इसका ग्राफ ड्रॉ करना है आपने, ठीक है। तो ग्राफ कैसे ड्रॉ होगा देखिए, इसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, देखिए ये आपको इस तरह से खींचना पड़ता है, आपको अच्छी तरह पता है ये एक्स एक्सिस है, पॉजिटिव के लिए ये ऑरिजिन होता है, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव वाई एक्सिस, ये नेगेटिव वाई एक्सिस, क्लियर है। तो आपके पास इक्वेशन क्या होती है, इक्वेशन आपके पास है देखिए क्या, फाइव एक्स माइनस वाई, ठीक है, प्लस थ्री इक्वल टू जीरो। आप इधर से इसको नोट कर लीजिए, ये वाली इक्वेशन मैंने नोट कर ली, five x minus y plus three equal to zero. यहाँ तक क्लियर है। यहाँ से आप किसका वैल्यू निकालना है, एक्स का कि वाई का, तो वाई का इजी है, फाइव एक्स प्लस थ्री और वाई माइनस का उधर गया, किसका हो गया प्लस का, तो यानी कि वाई का वैल्यू आ गया आपका कितना, फाइव एक्स प्लस थ्री। अब यहाँ पे आपने x की वैल्यू पुट करनी है और y के वैल्यू आपके निकलते रहेंगे। तो सपोज कीजिए आपने x का वैल्यू क्या रख दिया, सीधा जीरो रख दिया, तो y का वैल्यू क्या आएगा पता ना आपको कैसे करते हैं ग्राफ के लिए, ठीक है। ग्राफ बनाने के लिए केवल दो पॉइंट ही काफी होते हैं, five into zero zero plus three यानी कि आपका थ्री आ गया। तो पहला पॉइंट आ गया x का वैल्यू जीरो और y का कितना आया रिजल्ट थ्री आया। तो पहला पॉइंट तो आपका ये हो गया। ग्राफ बनाने के लिए मैंने कहा केवल दो पॉइंट ही काफी हैं, ठीक है। तो अगला x जगह क्या रखें, अगला x जगह क्या टू रख दें, फाइव टू जा टेन, टेन प्लस थ्री थर्टीन रख सकते हैं, लेकिन थर्टीन थोड़ा काफ़ी लंबा हो जाएगा क्योंकि मैंने थर्टीन का नहीं दिया हुआ है इतना, केवल सिक्स सेवन तक ले रखे क्योंकि मेरी कॉपी इतनी है, ठीक है। आई बात, अगर आपकी कॉपी और बड़ी है तो आप बड़े पॉइंट ले सकते हैं, और जहां तक हो सके मैंने कहा पॉइंट वाले पॉइंट से बचना चाहिए, यानी कि अपॉन में ना आए उससे बचना चाहिए, ठीक है, और ज़्यादा बड़े पॉइंट भी नहीं लेना चाहिए। तो मैं वन रख दूं, फाइव वन जा फाइव, फाइव प्लस थ्री एट, एट भी ठीक है। तो चलिए मैं माइनस वन रख देता हूँ, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं माइनस वन रख देता हूँ, थोड़ा कम आ जाएगा। देखिए उससे फाइव, यहाँ रखिए five into minus one plus three, तो फाइव वन जा फाइव माइनस का फाइव प्लस थ्री, तो माइनस फाइव प्लस थ्री करेंगे, माइनस का कितना आ गया टू आ गया, तो थोड़ा पॉइंट छोटा आ गया ना, इसीलिए मैंने माइनस वन रखा, नहीं तो मैं वन भी रख देता। फाइव वन जा फाइव, फाइव प्लस थ्री एट, तब वाई में मुझे एट चलना पड़ता है, यहाँ वन टू थ्री ये एट, ठीक है, तो है एट की जगह है लेकिन हमने नहीं रखा, ठीक है, रख सकते हैं आप, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप पॉइंट कुछ भी रख सकते हैं, zero one two three four dot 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 minus one minus two minus three dot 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 dot, ठीक है, लेकिन पॉइंट से बचना चाहिए, यानी कि अपॉन वाली वैल्यू से बचना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये अगला पॉइंट आ गया, x का वैल्यू माइनस वन और y का वैल्यू माइनस टू आ गया, ठीक है जी। तो आपके दो पॉइंट आ गए। आप चाहें तो इसकी टेबल भी ड्रॉ कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है। आप चाहें तो इस तरह से टेबल क्या कर सकते हैं, ड्रॉ कर सकते हैं, मैंने कहा इस तरह से, ठीक है। बढ़िया करके ये दो पॉइंट बहुत हैं ग्राफ बनाने के लिए, आप चाहें तो दो तीन पॉइंट और निकाल सकते हैं, लेकिन फायदा कुछ नहीं है, आना ग्राफ वैसे जैसे दो पॉइंट में आएगा, ठीक है। तो x का वैल्यू जीरो, y का वैल्यू थ्री, x का वैल्यू माइनस वन, y का वैल्यू माइनस का टू, तो इनको आपने ग्राफ में रखना है, ठीक है। तो जीरो थ्री, x का वैल्यू जीरो, यानी कि x का जीरो मतलब ये x में कहीं गया ही नहीं, यही तो होता है जीरो जीरो। जो ओरिजिन होता है इसके कोऑर्डिनेट क्या होते हैं भाई, जीरो जीरो, यानी कि x में भी जीरो और y में भी जीरो, यानी कि कहीं गया ही नहीं, ओरिजिन यहीं से शुरू होगी। तो x जीरो यानी कि कहीं गया ही नहीं, ना इधर गया ना इधर गया, यही तो x एक्सिस पूरी, ठीक है। अगला है y का वैल्यू थ्री, तो y में थ्री चलना, कैसा y है, पॉजिटिव है, तो ऊपर चलेंगे पॉजिटिव के लिए वन टू एंड थ्री, तो ये आ गया आपका पहला पॉइंट, ये हो गया आपका first point that is zero three, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा गोल कर देना चाहिए पहचानने के लिए, थोड़ा पॉइंट को थोड़ा डार्क कर देना चाहिए, कहने का मतलब। तो ये पॉइंट किस एक्सिस पे आया, वाई एक्सिस पे आया, तो आपको बता रखा है वैसे भी वाई एक्सिस पे एक्स वाला कोऑर्डिनेट क्या होता है, जीरो होता है। चलिए अगला पॉइंट है एक्स का वैल्यू माइनस वन और वाई का माइनस टू, तो x minus one, x axis ये है और माइनस वन कहाँ है, ये है, ठीक है जी, माइनस वन ये आया इधर माइनस वन, और y में कितना चलना देखिए आपने माइनस टू, तो माइनस टू कहाँ है y का, ऊपर के नीचे, नीचे, y का कितना चलोगे आप, माइनस का टू चलोगे, ठीक है। तो ऊपर चलोगे कि नीचे, मैंने कहा नीचे चलना है, क्यों, क्योंकि नेगेटिव है, ठीक है। तो यहाँ पे आप चलेंगे माइनस टू ही आ रहा है, देखिए माइनस वन माइनस टू, तो आप इसको सीधा देखिए, यहाँ पे इसको मिलाएंगे इधर, ठीक है, ये देखिए सीधा आ रही कि नहीं आ रही, यहाँ पे इस तरह से सीधा आ रहा है, ये इधर माइनस टू ही आ रहा, तो यहाँ पे आ रहा है लगभग ये पॉइंट, ठीक है। मैं स्केल का यूज इसलिए कर रहा हूँ ताकि गड़बड़ ना हो, अगर आपके पास ग्राफ पेपर है तो आपका ऑलरेडी सही आएगा, हंड्रेड परसेंट बिल्कुल सही आएगा, ठीक है। तो पॉइंट का नाम लिख दीजिए आप यहाँ पे, क्या लिखेंगे आप, पॉइंट माइनस वन एंड वाई का वैल्यू माइनस का टू, तो इस तरीके आपका ये क्या आ गया, पॉइंट आ गया, ठीक है। अब आपने बस दो पॉइंट का बहुत है, मैंने कहा इस तरह से आपने पकड़ना है और इसकी क्या कर देंगे, एक स्ट्रेट लाइन खींच लेंगे, ठीक है, एक सीधी लाइन इसको खींच लेंगे। तो ये आ गया आपका जो लाइन इक्वेशन आई उसका ग्राफ आ गया, ठीक है। आप यहाँ पे आप लाइन लिख सकते हैं बल्कि, ठीक है। लाइन क्या है आपकी, five x minus y plus three equal to zero, आप लिख सकते हैं यहाँ पे five x minus y plus three equal to zero, ठीक है। आप ऐसा कर दें एरो अच्छा करने के लिए, ठीक है जी। तो स्ट्रेट लाइन आ रखी है और बिल्कुल सही आ रखी है। अब जरूरी नहीं कि जो पॉइंट मैंने लिया आप वही लिखें, एक्स का वैल्यू जरूरी नहीं कि जीरो रखें, आप वन रख दीजिए, ठीक है, तब वाई का कितना आ जाएगा, एट आ जाएगा, ठीक है। तो फिर भी ग्राफ आपका वही आएगा, वन वन ये रहा, एट आपका कहीं ये आएगा, तो आप आगे भी लाएंगे तो वन एट से होकर वो हंड्रेड परसेंट जाएगा। तो रटने की जरूरत नहीं कि सर यही पॉइंट रखना है, दो पॉइंट से ही आपको पता है ग्राफ आ जाता है, इसलिए हमने ये ग्राफ भी खींच लिया बढ़िया करके, ठीक है। तो मैंने आपको इस वीडियो में आपको तीन क्वेश्चन बताए, ठीक है, question number two, three and four मैंने आपको अच्छी तरह से बता दिया। I hope आपको पूरा क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। Thank you so much for watching this video.